Citylive, a platform to sharing your thoughts.
Break के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है और आज हम उन सभी महिलाओं से बात कर रहे हैं जो women of the future award से जुड़ी हैं, जो महिला सशक्तिकरण से जुड़ी हुई हैं, विमेन एम्पावरमेंट से जुड़ी हुई हैं। कुनिका जी, आपसे ये जानना मैं चाहती हूँ, क्योंकि आप जब इसके फर्स्ट सीज़न में आई थी, WOTFA के फर्स्ट सीज़न में, तब आप गेस्ट थी, लेकिन अब जब 4 साल हो चुके हैं और 5वां सीज़न आ रहा है तो आप मेंटोर हैं, कैसे इससे अटैच्ड हैं आप?
<clears throat> ऐसा है कि अपना स्वीटी जी और अजीत जी के कंपनी में एक कोई लड़की काम करती थी, जिन्होंने मुझे फेसबुक मैसेंजर पे, उस टाइम मैसेंजर पे भी मैं लोगों से बातचीत करती थी on the Facebook Messenger, and उन्होंने मैसेज भेजा कि भाई ऐसे ऐसे विमेन एम्पावरमेंट के लिए हम ऐसा काम कर रहे हैं, एक अचीवर्स अवार्ड दे रहे हैं, वुड you be interested?
जी। हाँ
तो because I am already working in women empowerment in Bombay, Mumbai में हम मेरी अपनी संस्था है जिसमें हम महिलाओं को स्किल डेवलपमेंट वगैरह कराते हैं और महिलाओं के ज़्यादा बहुत सारे इश्यूज़ भी हैं जो हम एड्रेस करते हैं।
जी।
अब मैं एडवोकेट हूँ तो अब महिलाओं के जो लीगली जो उनको एडवाइस कर सकती हूँ वो भी करती हूँ।
वो करती हैं।
तो उस टाइम जो है मुझे ऐसा लगा कि नहीं, I think ये इनको प्रोत्साहित करना चाहिए क्योंकि they thinking of a very nice thing. तो मैंने हाँ कहा, मैं as a celebrity guest I, Sweety ji और अजीत जी से मिली, गुरप्रीत जी जो इनके पार्टनर है उनसे भी मिली, और पूरी टीम इतनी कोमल है, एक बच्ची जो इनके साथ काम करती है, तो they are so enthusiastic and मतलब उनके दिल में जेन्युइनिटी मैंने देखी और मैंने काफ़ी सारे सजेशन उनको दिए।
हाँ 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 हाँ।
तो नेक्स्ट ईयर जब सेकेंड ईयर था तो उन मेरे पास आए, उन्होंने बोला कि मैम अभी हमने सोच लिया कि हम आपको मेंटोर बनाएंगे, और मैं तो बोली, मैं डर गई, मैंने कहा मेंटोर भी <laughs> लेकिन it was very nice, the journey has been wonderful.
<laughs>
बहुत मुश्किलें भी आई हैं जो कि स्वीटी जी और अजीत जी के चेहरे पे आपको कभी नहीं दिखाई देगा, लेकिन बात बात होती है फ़ोन पे और वो बताते हैं, तो मैं कभी कभी अजीत जी को अपने छोटे भाई की तरह डांट भी देती हूँ।
जी।
तो ये जर्नी बहुत अच्छा रहा, जो इतनी सारी लेडीज़ को मैं मिल सकी और इतने सारे लेडीज़ को हम एम्पावर कर सके, जस्ट विद the thought कि उनको अवार्ड मिला है तो कम से कम अगर वो 10 जन को बोलेंगे भी कि उनको अवार्ड मिला, they feel good about it.
हाँ बिल्कुल। हाँ, good About it.
तो that is the wonderful feeling.
और बिल्कुल एक मैसेज ने आपको सबसे अटैच कर दिया है, इस अवार्ड शो से अटैच कर दिया है।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
और हमारे साथ दर्शकों एक जूरी मेंबर और अवार्डी दोनों जुड़ गए हैं। अवार्डी से आपको मिलवा देते हैं, कंचन शर्मा हमारे साथ हैं, बहुत बहुत स्वागत है कंचन जी। और साथ ही में जूरी मेंबर डॉक्टर अनीता गौतम भी हमारे साथ हैं।
Thank you.
सबसे पहले आपके पास आएंगे कंचन जी, आपको अवार्ड मिल रहा है और आपने ऑर्गन डोनेशन को लेकर बहुत अवेयरनेस फैलाई है, इसलिए तो आपने ये कोशिश कहाँ से शुरुआत की, क्योंकि महिलाओं के लिए बहुत आसान नहीं होता इस तरह के काम करना।
बिल्कुल। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी WOTFA का, जो महिलाओं को पहचान दिला रही हैं, एक मंच दे रही हैं, जिन्होंने समाज में कुछ ना कुछ काम किया है, तो वो और महिलाओं के लिए एक मोटिवेशन है। और हम सब सबके लिए प्रेरणा स्रोत बन सकते हैं। और बात मेरे काम की हो रही है, देहदान और अंगदान के लिए मैं काम करती हूँ। तो मोटिवेशन की बात कहें तो मैं दो बेटियों की माँ हूँ और मेरी दोनों बेटियाँ मेडिको हैं। जब वो कॉलेज से आती थी तो एनाटॉमी एक सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है, उसमें वो बोलती थी कि मम्मा हमें एक बॉडी पे 20-20 बच्चों, 25-25 बच्चों को पढ़ाया जाता है। तब भी मुझे लगता था कि बॉडी डोनेशन और ऑर्गन डोनेशन कितना मेडिकल साइंस के लिए ज़रूरी है।
अच्छा। जी
तो वहीं से मुझे ये बॉडी डोनेशन के लिए अवेयरनेस की प्रेरणा मिली और मैंने इस पहले मैं समाज सेवा करती रही हूँ, लेकिन मैंने बॉडी डोनेशन और ऑर्गन डोनेशन के लिए काम करना स्टार्ट किया। और ऑर्गन डोनेशन के बारे में मैं कहना चाहूँगी कि इंडिया में अवेयरनेस की बहुत कमी है।
बिल्कुल बिल्कुल, तो जी
विदेशों में ये कंपलसरी प्रोसेस पे होता है, लेकिन इंडिया में ये वॉलंटरी प्रोसेस पे ही आगे बढ़ाया जा सकता है। तो मुझे लगता है कि एक जो बॉडी है वो 8 लोगों को जीवन दान दे सकती है। वो दिन हवा हुए जब कहते थे कि मिट्टी की देह है मिट्टी में मिल जाएगी। मिट्टी की देह ज़रूर है, लेकिन मिट्टी में मिलने से पहले 8 लोगों को वो ज़िंदगी दे सकती है। तो मैं चाहूँगी कि हम सब इस क्षेत्र में काम करें और लोगों में अवेयरनेस फैलाएं, क्योंकि इंडिया में 5 लाख।
जी बिल्कुल बिल्कुल। और ये जो अवेयरनेस फैलाने का काम है आपने शुरुआत कर दी और उसके लिए देखिए आपको सम्मान भी मिल गया।
जी बिल्कुल।
डॉक्टर अनीता गौतम हमारे साथ हैं, जूरी मेंबर हैं। अनीता जी, आप खुद डॉक्टर हैं और अब अवार्डी जो है वो आपके साथ अंगदान और देहदान जो कर रही हैं, अवेयरनेस जो फैला रही हैं उन वो है, तो अब आपने उनको कैसे चुना, ये कितना मुश्किल काम था आपके लिए?
देखिए, जो मैं जूरी मेंबर हूँ और जो हमने चुनाव की प्रक्रिया रखी है वोटफा के अंदर कि हम प्रत्येक जो भी हमारे पास फॉर्म आता है उसको पूरा इवेलुएट करते हैं, स्क्रीन करते हैं, हर एक चीज़ को बारीकी से जांचते हैं और फिर देखते हैं कि वो महिला किस क्षेत्र में क्या काम कर रही है, समाज में उसका क्या योगदान है, उसने किस तरीके से अपने आप को मोटिवेट किया है, अपने अपनी पहचान बनाई है और अगर हम उसको चुनते हैं तो उसका समाज पर क्या असर पड़ेगा।
जी जी जी
क्योंकि एक वो भी बहुत बड़ी चीज़ है कि जिस चीज़ को हम लेकर आते हैं, जैसा अभी इन्होंने बताया अंगदान और महादान एक बहुत बड़ा, देहदान बहुत महादान है।
बिल्कुल जी
इन्होंने बताया 10 लोगों ने सुना, किसी एक के भी मैं मन में आती है कि मैं अपना ऑर्गन डोनेट करूं, आई डोनेट करूं, तो मैं तो मानती हूं कि वोटफा का जो प्रोग्राम है, जो ये हम ये चीज़ कर रहे हैं मोटिवेट करने की, उसका कहीं ना कहीं सफलता मिलती है।
जी
लोगों के अंदर, नारी के अंदर उनकी खुद की पहचान, उनकी क्या शक्ति है, क्या अच्छाइयाँ हैं, क्या गुण हैं, वो बढ़ाती है, उनको उजागर करती है और निखारती है।
जी
यही हमारा ध्येय है और इसी पर्पस से कि लोग आगे आए, महिलाएं आगे आए, अपनी अच्छाइयों को समझे, उनको बताए और इसी ध्येय से वोटफा काम करता है और मैं उसका साधुवाद करती हूँ।
हाँ बिल्कुल। तो ये बहुत बड़ा काम जो है कंचन जी कर रही हैं, और क्योंकि माइंडसेट एक सोसाइटी का बना हुआ है और उस माइंडसेट को चेंज करना बहुत ज़रूरी है, वो कंचन जी कर रही हैं।
Citylive, a platform to sharing your thoughts.
जी, तो बिल्कुल महिला सशक्तिकरण को लेकर हम बात कर रहे हैं और इसलिए हमारे साथ आज चार महिलाएं इस वक्त मौजूद हैं इस स्टूडियो में। तो बात करते हैं कनिका जी। कुनिका जी, आपसे जानना चाहेंगे, आप खुद एनजीओ चलाती हैं मुंबई में, तो आप किस तरह से उसमें काम करती हैं और समाज में क्या बुराइयां हैं, बच्चों की बात करें, कैसे बच्चे जो हैं डिसेबल्ड होते हैं, उनके लिए आप किस तरह से काम करती हैं?
जी। तो बहुत अच्छा आपने सवाल पूछा, क्योंकि मेरा एक एनजीओ है जिसका नाम है चिप, और हम उसमें बच्चों के साथ काम करते हैं स्पेसिफिकली एजुकेशन के लेवल पर।
जी।
उसके तहत हम देखते हैं बहुत सारी ऐसे डिसेबिलिटीज़ होती हैं बच्चों की, लर्निंग डिसेबिलिटीज़ होती है, फिजिकल डिसेबिलिटीज़ होती है, मेंटल डिसेबिलिटीज़ होती है। समाज का जो विजन है उनके प्रति, जो उन स्टिग्मा है और बच्चों को जो इंक्लूसिवनेस नहीं मिलता है।
हाँ हाँ
सो we have found कि हमको ऐसे बहुत सारे नॉमिनेशंस भी आए थे जिनमें ऐसी महिलाएं थी जो इस फील्ड में भी काम कर रही थी।
जी,
उसमें से एक हमारी अवार्डी है यहाँ पे, आप उनसे पूछें और वो बहुत अच्छा काम कर रही हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। तो अवार्डी जो हमारे साथ हैं प्रतिभा जी जुड़ गई हैं और साथ ही साथ में जूरी मेंबर हैं डॉक्टर मेधावी गौतम, ये भी हमारे साथ जुड़ गई हैं। प्रतिभा जी, आपके पास पहले आते हैं, बहुत बहुत आपको बधाई हो, आपको अवार्ड मिल रहा है जिस क्षेत्र में आप काम कर रही हैं और आप काम कर रही हैं बच्चों की डिसेबिलिटीज़ को लेकर, तो आपने इसकी शुरुआत कैसे की और कैसे इस मुकाम तक पहुंची हैं?
इसकी शुरुआत मेरी अपने बेटे से ही हुई है, क्योंकि जो मेरा बेटा है वो ऑटिज्म से प्रभावित है और अभी वो 27 साल का है।
जी।
लेकिन उसको पालने पोसने से लेकर के उसके डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट, स्कूल कॉलेज में एडमिशन और आगे जॉब के लिए जो मैंने संघर्ष किया, उसने मेरी रूह कपा दी। तब मुझे पता चला कि इन बच्चों के लिए हर कदम कितना मुश्किल है समाज में जगह बनाना। और तभी से मैंने ये ठान लिया कि ऑटिज्म जो कि एक ऐसी विकलांगता है जिसके बारे में समाज को आज भी जानकारी नहीं के बराबर है, तो 96 में तो ये लगभग शून्य था, इवन डॉक्टर्स भी उस टाइम नहीं जानते थे। पर हमने जो संघर्ष किया उसके बाद हमने ये तय किया कि इस डिसेबिलिटी के बारे में लोग बाग जाने और समाज में इनको इनके अधिकार मिले, और इसीलिए मेरा ये संघर्ष शुरू हुआ।
हम्म हम्म
और मैं यहाँ बताना चाहती हूँ कि जब मेरा बेटा करीब 8-10 साल का था, जो डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट मिला था वो मेंटली रिटार्डेड का मिला था, जबकि ऑटिज्म और मेंटल रिटार्डेशन बहुत अलग-अलग डिसेबिलिटीज़ हैं।
जी जी जी
तो वहाँ हमने फिर मानवाधिकार आयोग में अपना केस दायर किया और उसके बाद लगभग 4-5 साल के संघर्ष के बाद जयपुर में ऑटिज्म का सर्टिफिकेट सबको मिलना शुरू हुआ, क्योंकि डिसेबिलिटी को पहचान मिलना ज़रूरी है।
जी, बहुत अच्छे।
उसके बाद CBSE में इन बच्चों को कोई प्रोविज़न नहीं थे स्पेशल नीड के, तो वहाँ मेरे बेटे से ही हालांकि शुरुआत हुई, लेकिन उसके बाद हज़ारों बच्चों के रास्ते खुले कि CBSE में इन्हें स्पेशल नीड बच्चा माना जाए और जो इन्हें रिलैक्सेशन मिलते हैं वो मिले।
जी जी
फिर हमारे जो कॉलेज था एडमिशन, वहाँ हमारा संघर्ष हुआ तो यहाँ हमने कमिश्नर डिसेबिलिटी में एक वाद दायर किया, क्योंकि जयपुर के कॉलेजेस ने उसको एडमिशन देने से मना कर दिया था।
जी। ओ
पर उसके बाद जो वहाँ से नोटिस इश्यू हुए तो ना सिर्फ जयपुर बल्कि और हर जगह जो ऑटिज्म से प्रभावित बच्चे हैं इनको एडमिशन देने की शुरुआत हुई। तो हमारा संघर्ष ऐसे ही रहा कि अपने रास्ते के साथ दूसरों के रास्ते खोले। और उसके बाद मैं
बिल्कुल बिल्कुल, ये बहुत मुश्किल होता है एक माँ के लिए जब अपना खुद का बच्चा डिसेबल होता है तो उसके लिए काम करना, और कदम कदम पर संघर्ष आपने यहाँ पे देखे हैं प्रतिभा जी, और उसके साथ आपने समाज के लिए भी काम किया, उन बच्चों के लिए भी काम किया जिनको समाज जो है पहचान जल्दी से नहीं देता।
और उन्होंने अपनी जो बाधाएं हैं उसको अपना स्ट्रेंथ बनाया, जो उनकी कमजोरियां थी या जो भी जो दूसरे इंसान कमजोरी समझते, that's wonderful.
मेधावी जी, बिल्कुल, हाँ, उनको भी स्ट्रेंथ बनाया है, बहुत मजबूती से लड़ी है संघ जी बिल्कुल
यहाँ पे मैं एक चीज़ और बताना चाहती हूँ कि इस दौरान मैं फिर और दूसरे जो पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ थे उनके संपर्क में आई। राजस्थान में हमारे यहाँ कई आंदोलन हुए और जयपुर के इतिहास का सबसे बड़ा आंदोलन 27 दिन का हुआ।
जी,
मैं उसमें जुड़ी, तब मुझे और दूसरे जो पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ थे उनके इश्यूज़ भी पता चले।
हाँ
फिर राजस्थान में एक हाई लेवल कमेटी बनाई गई इस आंदोलन के बाद, तो उसकी मैं स्पेशल इन्वाइटी मेंबर रही और वहाँ हमने बड़े पुरजोर तरीके से हमारे जो विशेष योग्यजन इनके मुद्दों को उठाया।
हाँ,
और
उठाया, और ये बहुत स्ट्रेंथ के साथ आपने उसको काम किया है, कंधे से कंधे मिलाकर किया है। मेधावी जी आपके पास आते हैं, आप जो न्यूट्रिशन के लिए काम करती हैं, बच्चों के लिए भी काम करती हैं, कैसे देखती हैं इसको कि कैसे डिसेबिलिटीज़ पर काम किया जाए?
देखिए, क्योंकि ये ऐसा सेक्शन ऑफ सोसाइटी है जिसको प्रॉबेबली लोग सब इक्वल मात्रा से नहीं, इक्वल नज़र से नहीं देखते, and which I think is the worst thing because every individual in this world, on this earth is equal. और हम डिसेबल बच्चों को सब लोग दया की नज़र से देखते हैं। और जहाँ तक न्यूट्रिशन की बात है तो बड़े कॉम्प्रोमाइज़ रहते हैं। मैं बहुत सारी ऐसी संस्थाएं हैं जहाँ डिसेबल्ड बच्चे रहते हैं, उधर जाके अपनी तरफ से जितना कंट्रीब्यूशन कर सकती हूँ through a diet advice and nutrition advice, तो मैं वहाँ जाके देखती हूँ कि वो संस्थाएँ ऑल्दो बहुत काम कर रही है, लेकिन वो बच्चे जो उन संस्थाओं के साथ जुड़े हैं किन्हीं किन्हीं ना किन्हीं परिवारों से आ रहे हैं जहाँ उनके न्यूट्रिशन को बहुत नेग्लेक्ट कर दिया जाता है, क्योंकि वो दो बच्चे हैं, एक डिसेबल है एक नॉर्मल है, तो प्रॉबेबली नॉर्मल बच्चे पे ज़्यादा जोर दिया जाता है क्योंकि वो लगता है कि ये मेरे लिए आगे जाके काम करेगा, ये मेरे लिए आगे जाके वो करेगा, बाकी डिसेबल है ये तो ज़्यादा हमें कितना सपोर्ट करेगा, उल्टा ये हमारे लिए एक कर्स है, इस तरीके से यूज़ करते हैं।
जी बिल्कुल, हाँ हाँ,
तो I think nutrition जो है बहुत इंपॉर्टेंट है इन बच्चों के लिए, क्योंकि जब हमें पता है कि अगर हमें ये एक स्टेप पीछे है नॉर्मल बच्चों से, तो हमें उनको दो स्टेप आगे ले जाना है through their health, so that they can prove themselves कि we are no less than a normal person. तो हम इस तरीके से बड़ा कंट्रीब्यूशन होता है।
बिल्कुल, और ये जो मेहनत है, जी जी बताएं।
एज अ जूरी हम लोग का बहुत इस बार फोकस जो रहा वो यही रहा that we We see those, we highlighted those points in all the forms जो social impact बहुत अच्छा दिए है।
हाँ हाँ,
मतलब this was one thing which we highlighted on, क्योंकि although जितने भी हर क्षेत्र में definitely.
मतलब हर क्षेत्र में हमें काम करना चाहिए। कुनिका जी आप कुछ कह रहे हैं?
मुझे ये बोलना था कि बहुत ज़रूरी है ये मैसेज पहुंचाना, because बहुत सारे लोग ऐसे सोचते हैं कि अरे ये भगवान का प्रकोप है, ये माता जी ने हमको आशीर्वाद दिया ऐसा बच्चा पैदा करके, you know this, ये जो हम लोग जिस तरह से सोचते हैं, देखिए मैं बताना चाहती हूँ कि नेचर या भगवान इतना निर्दयी नहीं हो सकता कि वो आपको पर ऐसा प्रकोप दे या ऐसा बच्चा आपको दे ताकि वो आपको पनिश करे या कोई, तो ये हमको दिमाग से हटा देना चाहिए कि ये it's something to do with nature और रिलीजन या कोई superstition.
जी बिल्कुल
It is a medical condition, it should be treated like one, like she said nutrition के ज़रिए, like आपने कहा awareness and
बिल्कुल बिल्कुल।
And also I will add on to this is, क्योंकि अपन जब डिसेबिलिटी की बात कर रहे हैं तो बच्चे जो ये पैदा होते हैं, it's not like this.
advocacy के ज़रिए।
मैं और भी पीछे जाती हूँ तो it is more over the maternal health actually. हमारे यहाँ पे मैटरनल न्यूट्रिशन भी बहुत पुअर है, प्रेगनेंसी में महिलाएं उतना अच्छा खाते नहीं हैं,
बिल्कुल। अब जी नहीं खाते हैं,
ध्यान नहीं देते, ये
एंड
ध्यान नहीं देते और
भी
that's why कई कई फैक्टर्स आते हैं कि हाँ कि
वही बात हो रही है और वही हम बात कोशिश कर रहे हैं कि महिलाएं जो है खुद पर भी ध्यान दें, खुद की पहचान पर भी ध्यान दें।
पहचान पे ध्यान दें,
ऐसा नहीं होता है कि आपको पति की सेवा करनी है, बहू बन गई तो सास ससुर की सेवा करनी है, खुद पर ध्यान दीजिए।
right. And the best part is the September month is called as National Nutrition Month actually.
जी
और जो हर साल एक थीम रहता है, और इस साल तो थीम भी ये रहा है कि हर घर में पोषक आहार पहुंचे।
बिल्कुल
And we are focusing on first 1000 days of life, first 1000 days जो लाइफ के होते हैं बच्चे के, that starts from the conception.
बिल्कुल
Conception to 2 years, बच्चा पैदा होकर 2 साल का होता है, तब तक न्यूट्रिशन इतना इंपॉर्टेंट है बच्चे के लिए। And when we talk about conception, तो मैं जैसे मैं आपको बोली मैटरनल हेल्थ, तो सीधे हम मैटरनल न्यूट्रिशन पे जाते हैं। And we need to make sure कि हमारा मदर जो है वो एम्पावर्ड हो।
ji बिल्कुल। तो न्यूट्रिशन जो है वो भी बहुत अच्छा होना चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ जो है एक महिला को परिवार का तो ध्यान रखना ही है, खुद का भी ध्यान रखना है।
इसी चीज़
और इसीलिए जो अवार्डी है हमारे साथ वो भी मौजूद हैं और साथ ही जूरी मेंबर जिन्होंने उसको तराशा है, उस हुनर को तराशा, उस मेहनत को तराशा और उसको अवार्ड भी अब मिल चुका है।
Citylive, a platform to sharing your thoughts.
Sweety जी, अभी प्रतिभा जी और मेधावी जी बता रहे थे डिसेबिलिटीज़ के लिए, न्यूट्रिशन के लिए बात कर रहे थे हम। आप वोटफा में भी कुछ ऐसा कर रहे हैं?
जी बिल्कुल, इस साल हमने 2 सेमिनार किए हैं वुमेन हेल्थ के ऊपर, जिसमें कि एक कैंसर हॉस्पिटल में हमने कैंसर से रिलेटेड सेमिनार किया, जिसमें अर्ली स्टेज में कैंसर का डिटेक्शन किस तरह से किया जा सकता है, कौन से टेस्ट कराने चाहिए। और सेकंड हमने वुमेन हेल्थ के ऊपर, जिसमें women nutrition, hair care, skin care और वुमेन हेल्थ से रिलेटेड हमने किया, जिसमें महिलाओं को जागरूक किया कि किस तरह का उनका खान पान होना चाहिए। महिलाएं बचा हुआ खा लेती हैं और अपने हेल्थ के ऊपर ध्यान नहीं देती हैं। तो एक पूरा हमने सेमिनार रखा है इसमें, जिसमें महिलाएं अपनी अपना ख्याल किस तरह रखें, चाहे वो न्यूट्रिशन से रिलेटेड हो, स्किन से रिलेटेड हो, हेयर से रिलेटेड हो या ओवरऑल हेल्थ से रिलेटेड हो। तो हम कुछ ना कुछ करते आ रहे हैं और आगे भी हेल्थ से रिलेटेड कुछ ना कुछ सेमिनार्स करते रहेंगे।
बिल्कुल, तो WOTFA तो चल ही रहा है, महिलाओं को सम्मान तो मिल ही रहा है, लेकिन साथ ही साथ हेल्थ के लिए भी काम यहाँ पर किया जा रहा है। तो चलिए शो को आगे बढ़ाते हैं और हमारे साथ जूरी मेंबर एक अवार्डी और जुड़ गए हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं। जूरी मेंबर हमारे साथ डॉक्टर रितु जी हैं, बहुत बहुत स्वागत है रितु जी आपका। और साथ ही अवार्डी हमारे साथ प्रतिमा जी हैं, प्रतिमा जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you so much.
रितु जी आपके पास आएंगे, आप किस तरह से इस शो से, इस प्रोग्राम से, अवार्ड से जुड़ी हुई हैं, क्या कुछ खास है?
सबसे पहले मैं खुद एक अवार्डी थी 2017 की, वो मेरा फर्स्ट जुड़ाव था WOTFA के साथ।
जी जी हाँ,
एंड बाय प्रोफेशन मैं एक एजुकेशनिस्ट हूँ।
हम्म,
बाय प्रोफेशन मैं एक एजुकेशनिस्ट हूँ एंड मेरा सब्जेक्ट ह्यूमन डेवलपमेंट है, बट मेरा इंटरेस्ट ह्यूमन डेवलपमेंट के साथ साथ काफ़ी हेल्थ से रिलेटेड है। मैंने एड्स अवेयरनेस के लिए बहुत काम किया था, प्रॉबेबली इसलिए जिस समय एड्स की शुरुआत इंडिया में हुई थी तो यूथ के साथ इसको अवेयर कराने की बात आई थी। एंड मैंने 8 इयर्स तक नैको के साथ इनिशियल स्टेज में काम किया था और वो ही एक टर्निंग पॉइंट था जिसके लिए मुझे प्रेसिडेंट से भी सम्मान प्राप्त हुआ था। और उसके बाद कभी पीछे मुड़ के नहीं देखा।
जी
आज प्रेजेंट डेट तक भी मैं नैको के साथ बहुत क्लोजली काम कर रही हूँ। और मेरे को लगता है कि शायद अगर कोई कंट्री को प्रोग्रेस करने की ज़रूरत होती है तब हम हमेशा ये सोचते हैं कि कंट्री का यूथ हेल्दी होना चाहिए। और मैं WOTFA के साथ 2017 के बाद 2 साल से जूरी मेंबर हूँ, बहुत क्लोजली काम करती हूँ।
जी
एक बात को बहुत जस्टिफाई कर सकती हूँ कि ये बहुत सारे अवार्ड्स के बीच में ये एक वो अवार्ड है जिसको अगर किसी को मिलता है तो उसे एक्चुअली सम्मान प्राप्त हो रहा है, because ये non paid kind of an award है जिसके अंदर हर जूरी मेंबर, WOTFA के जो ब्रांड ओनर्स हैं, जो हमारे ब्रांड एम्बेसडर हैं, जो हमारे गेस्ट्स हैं, वो लोग बहुत लगन के साथ इसके साथ जुड़े हुए हैं और ये हर स्टेज पे मॉनिटर कर रहे होते हैं कि हम लोग कहीं भी किसी भी डिजर्विंग कैंडिडेट को मिस ना कर लें।
जी बिल्कुल बिल्कुल
एंड I think ये इस WOTFA की सबसे बड़ी क्रेडिबिलिटी है जो कि इस अवार्ड को आज भी नंबर 1 अवार्ड की नज़र में रखा हुआ है।
बिल्कुल
एंड अब हम नेशनल से इंटरनेशनल हो गए हैं।
लेवल पे पहुंच गए, यानी आप एक अवार्डी थी, आपकी जर्नी भी बड़ी रोचक रही, जर्नी अवार्डी बनी और अवार्डी से अब जूरी मेंबर में भी आ गई है।
राइट।
हमारे साथ अवार्डी भी हैं प्रतिमा जी। प्रतिमा जी आपको बहुत बहुत बधाई हो सबसे पहले।
Thank you, thank you.
और चूंकि आप बच्चों के लिए काम कर रही हैं, तो बच्चों के लिए काम करना घर में तो सभी महिलाएं करती हैं अपने बच्चों के लिए, लेकिन बाहर बच्चों के लिए काम करना, उन्हें पहचान दिलाना, ये